आज मैं आप लोगों के लिए एकदम नई रेसिपी लेकर आई हूँ, जो देखने में ब्रेड पकौड़े जैसा है, लेकिन इसमें ब्रेड का यूज़ बिल्कुल भी नहीं हुआ है। ये देखिए, इसको खाने के लिए ना आप इसमें ग्रीन चटनी भरकर खा सकते हैं, या फिर आप इसको ग्रीन चटनी में डीप करके खाएँ, दोनों ही तरीके से ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आइए शुरू करते हैं। Hey everyone, welcome to my kitchen, hope all are you doing well. तो इसके लिए मैंने एक कप फ्रेश मटर लिया है, जिस, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। और अब मैं एक गिलास पानी डालकर इसको बॉयल होने के लिए रख देती हूँ। और साथ में ही मैंने यहाँ पर पाँच छः उबले हुए आलू लिए हैं, जिसको मैं ग्रेट कर लेती हूँ। तो ग्रेट करने से ना आलू में गुठलियाँ नहीं रह जाती हैं, तो ये अच्छे से इसको हम मिक्स कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें नमक डाल देती हूँ, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया मैंने। अब क्या करना है ना, हमें सबको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे आटे का हम डो लगाते हैं ना, ये बिल्कुल वैसे तैयार हो जाता है। ये देखिए, और अब मटर भी बॉयल हो गया है, तो मैंने इसको ठंडा कर लिया है और ग्राइंड होने के लिए मैं इसको जार में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। साथ में ही मैंने यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा, पाँच छः कलियाँ लहसुन की और दो हरी मिर्च डाली है। और यहाँ पर आप धनिया पत्ती का स्टेम डाल दें, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच भुना हुआ धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। और अब हम क्या करते हैं ना, इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। और ग्राइंड करने के लिए हमने पानी का यूज़ नहीं किया है और इस तरह से हमें एक मिक्सचर मिल जाएगा। तो अब इसमें से थोड़ा सा पोर्शन हम लेंगे और इसको ऐसे एक शेप दे देते हैं। तो मैंने यहाँ पर लंबा शेप दिया है स्टफिंग के लिए। और अब हम आलू मसाला से भी थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसको हथेलियों पर ऐसे फैला लेते हैं अच्छे से। और इसमें इस स्टफिंग को डाल करके ना हमें चारों साइड से एकदम अच्छे से बंद करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आलू कम पड़ गया है, तो मैं थोड़ा सा आलू और भी ऐड कर लेती हूँ। और इस तरह से हमें इसको ना दबा करके चारों साइड से एकदम अच्छे से रोल कर लेना है। ये देखिए, जैसे हम ब्रेड रोल बनाते हैं ना, तो ब्रेड में आलू को रोल करते हैं, वैसे ही हमें यहाँ पर रोल कर लेना है। अब मैं इसको एक शेप दे देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल शेप दिया है, आप इसको कोई भी अपनी मनपसंद शेप दे सकते हैं, जो भी आपको अच्छी लगती हो। तो अब ये देखिए तैयार हो गया है। तो इस रेसिपी को आप क्या नाम देना चाहेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच बेसन लिया है, नमक डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल दी है और काली मिर्च कुटी हुई डाल दी है। मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने स्टफिंग में डाला है। तो अब हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके ना इसका एक थिक बैटर तैयार कर लेना है और इसको खूब फेंटना है। तो फेंटने से ना ये जो हम कोटिंग करते हैं, ये जब बनकर तैयार होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लफी बनता है। तो बस अब हम इस बैटर में आलू को ऐसे रैप कर लेते हैं और तेल में इसको डाल देते हैं। तो थोड़ी देर में हम इसको पलट देंगे। तो अलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से इसको हमें गोल्डन कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैं इसको पलट दिया है और ये अब लगभग रेडी है। तो बस इस स्टेज पर हमें इसको निकाल लेना है और अब ये खाने के लिए रेडी है। तो आप इसको किसी भी ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा।